अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में अपने देश की टीम में जगह बनाना अब बेहद चुनौतीपूर्ण लक्ष्य साबित हो रहा है, लेकिन खेल के सबसे छोटे फॉर्मेट में कुछ ऐसे जबरदस्त खिलाड़ी भी देखने को मिले हैं जिन्होंने बहुत कम उम्र में शतक जड़कर पूरे वर्ल्ड को बता दिया कि उनके अंदर कितनी क्षमता है। भारत और न्यूजीलैंड के बीच बुधवार को खेले गए तीसरे T20I मैच में shubman gill ने अपना पहला T20I शतक जड़ दिया। उन्होंने तिरसठ गेंदों पर नाबाद 126 रन ठोक दिए। इसके साथ ही वह भारत के सबसे युवा बल्लेबाज बन गए हैं जिन्होंने सिर्फ 23 वर्ष और 146 दिन की उम्र में ये बड़ा मुकाम हासिल किया। शुभमन ने भारत के पूर्व दिग्गज बल्लेबाज सुरेश रैना का भी रिकॉर्ड तोड़ दिया है, लेकिन वर्ल्ड क्रिकेट में कुछ और ऐसे क्रिकेटर्स भी हैं जिन्होंने गिल से भी कम उम्र में यह कारनामा किया है। आज ऐसे तीन खिलाड़ियों के बारे में हम आपको बताएंगे जिन्होंने T20I फॉर्मेट में सबसे कम उम्र में शतक बनाया है। पहला नाम है Finn alen. न्यूजीलैंड के स्टार बल्लेबाज Finn alen ने साल 2022 में स्कॉटलैंड के खिलाफ 101 रन की शतकीय पारी खेली थी। उन्होंने सिर्फ 23 साल और छियानवे दिन की उम्र में T20I क्रिकेट में सैकड़ा जड़ने का कारनामा किया था। मैच में फिन की शानदार पारी की बदौलत न्यूजीलैंड ने स्कॉटलैंड को अड़सठ रनों से मात दी थी। दूसरा नाम है ahmed shehzad. पाकिस्तान के सलामी बल्लेबाज ahmed shehzad पिछले कुछ समय से अपनी टीम से बाहर चल रहे हैं, मगर करियर के शुरुआती दौर में उन्होंने सिर्फ 22 साल और 127 दिन की उम्र में बांग्लादेश के खिलाफ शतक जड़ दिया था। साल 2014 में बांग्लादेश और पाकिस्तान के बीच ढाका के शेर बांग्ला स्टेडियम में खेले गए T20I मैच में शहजाद ने बासठ गेंदों पर नाबाद 111 रन की एक विस्फोटक पारी खेली थी, जिसकी मदद से पाकिस्तान ने 5 विकेट के नुकसान पर 190 रन ठोक दिए थे। जवाब में बांग्लादेशी टीम सिर्फ 140 रन ही बना पाई और पाकिस्तानी टीम 50 रन से जीत गई। तीसरा नाम है hazratullah zazai. अफगानिस्तान के धाकड़ बल्लेबाज hazratullah zazai T20I क्रिकेट में सबसे कम उम्र में शतक जड़ने वाले खिलाड़ी हैं। उन्होंने साल 2019 में आयरलैंड के खिलाफ देहरादून में खेले गए T20I मैच में बासठ गेंदों पर एक सौ बासठ रन की एक आक्रामक पारी खेली थी। हजरतुल्लाह ने सिर्फ 20 साल और तीन सौ सैंतीस दिन की उम्र में शतक जड़ने का कारनामा किया था। उस मैच में अफगानिस्तान ने 3 विकेट के नुकसान पर 278 रनों का विशाल स्कोर खड़ा किया था। लक्ष्य का पीछा करते हुए आयरलैंड की टीम 6 विकेट के नुकसान पर सिर्फ एक सौ चौरानवे रन ही बना पाई और अफगानी टीम चौरासी रन से जीतने में कामयाब रही। दोस्तों, क्रिकेट से जुड़ी तमाम खबरें लगातार प्राप्त करने के लिए crictoday टीवी को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। फिलहाल के लिए धन्यवाद।